नमस्कार, स्वागत है सभी सेविका बहनों का Poshan Tracker App की एक नई वीडियो में। तो चलिए Poshan Tracker App में एक बार फिर से एक नई अपडेट आप सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं के लिए आई है। जैसे कि ये जो अपडेट है वो आपका 16.5.1 के रूप में अपडेट आया है। इस अपडेट में आप लोगों के लिए पांच ऐसे अपडेट आए हैं जिसमें से दो तीन अपडेट आपके काम के नहीं है, लेकिन दो अपडेट जो है वो आप लोगों के काम के लिए है। तो इन दोनों अपडेट को जानने के लिए आप वीडियो में बने रहिए और वीडियो को लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा। सभी अपडेटों के बारे में हालांकि मैं आपको बताऊंगा, लेकिन दो ही ऐसे अपडेट है जो आपके काम के लिए है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप सभी को वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी की बेल नोटिफिकेशन दबाने के बाद ऑल का बटन सेलेक्ट कर लीजिएगा। चलिए चलते हैं प्ले स्टोर की ओर। तो जैसा कि हम यहाँ पे प्ले स्टोर में आ चुके हैं और प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पे सर्च करेंगे Poshan Tracker। Poshan Tracker लिख के जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को अपडेट करने का ऑप्शन दिखाई दे देगा। हालांकि ये जो अपडेट है वो आप लोगों को 24 नवंबर के रात को ही ये अपडेट आ गई थी, लेकिन कुछ technical इशू के कारण बहुत सारी आंगनबाड़ी बहनों के प्ले स्टोर में ये जो अपडेट का ऑप्शन है वो दिखाई नहीं दे रहा था। अब इसकी कोई इशू नहीं है, अब आप लोगों का ये जो इशू है वो ठीक हो चुका है। अब आप लोग प्ले स्टोर से जाके Poshan Tracker App को अपडेट कर सकते हैं। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, पांचों अपडेट के बारे में जानते हैं कि पांचों अपडेट क्या आया है। तो यहाँ पे हम एरो पे क्लिक करेंगे, ठीक है। एरो पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले यहाँ पे वर्जन चेक कर लेंगे कि वर्जन कौन सा आया है। तो यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे 16.5.1 का ये न्यू वर्जन आ चुका है। चलिए बढ़ते हैं अपडेट की ओर। ये पहला अपडेट आप लोग देख पाएंगे, app Google API version has been upgraded from 30 to 31। ये आपके लिए नहीं है, जैसे कि ये ऐप के बारे में बताया जा रहा है कि इस वर्जन को अपग्रेड किया गया है। दूसरा जो अपडेट है ये आपके लिए महत्वपूर्ण है, जैसे कि यहाँ पे latitude longitude feature in offline mode, ये जो अपडेट है इसको समझना आप लोगों के लिए काफ़ी ज़रूरी है। तो ये जो दूसरा वाला अपडेट है आप लोगों का ऑफलाइन मोड, तो क्या है कि बहुत से जगहों पे जो इंटरनेट की प्रॉब्लम है जिसके कारण जो भी आंगनबाड़ी सेविकाएं हैं वो अपना जीपीएस लोकेशन सेट नहीं कर पाती थी, तो उन लोगों के लिए यहाँ पे एक फीचर को लाया गया है कि अब आप लोग ऑफलाइन मोड में भी जो जीपीएस लोकेशन है उसको सेट कर पाएंगे। इसको मैं Poshan Tracker App पे करके दिखाऊंगा कि कैसे आप लोग इसको ऑफलाइन मोड में जीपीएस लोकेशन को सेट कर सकते हैं, ठीक है। तीसरा अपडेट है ऐप ऑप्टिमाइजेशन, यानी कि Poshan Tracker App को अनुकूल कर दिया गया है। जैसे कि कई बार क्या होता है कि जब आप लोग गोदभराई अन्नप्राशन या कुछ भी डिटेल्स को फिल करते हैं तो सबमिट हो जाता है, लेकिन वहाँ पे सक्सेस का मैसेज नहीं आता है, तो उस प्रॉब्लम को यहाँ पे ठीक किया गया है। और चौथा अपडेट है removed have an issue from login page, यानी कि आप लोगों के लॉगिन पेज में जो इशू थे उसको यहाँ पे ठीक कर दिया गया है। जैसे कि चलिए मैं आपको यहाँ पे लॉगिन पेज लेके चल के दिखा देता हूँ कि क्या इशूज़ दिखा रहे थे। जैसे कि यहाँ पे हम बैक कर लेते हैं।
बैक करने के बाद यहाँ पे आप देख पाएंगे कि ये जो लिखा गया है क्या कोई मुद्दा है, यानी कि ये जो इशू है इसी को यहाँ पे ठीक कर दिया गया है। यहाँ पे मोबाइल नंबर और एम पिन डाल के आप लोग लॉगिन करते होंगे तो आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही होगी, तो ये प्रॉब्लम भी आप लोगों की ठीक कर दी गई है। अब यहाँ पे आसानी से आप लोग लॉगिन कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद चौथा जो अपडेट है यहाँ पे माइनर बग फिक्सेस, यानी कि छोटी मोटी प्रॉब्लम जो होती रहती है पोषण ट्रैकर ऐप में, उसको यहाँ पे सुधार किया गया है। चलिए अब हम लोग इसको क्या करते हैं कि इस पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कर लेते हैं और उसके बाद आपको ऑफलाइन मोड में दिखाएंगे कि किस प्रकार से आप लोग ऑफलाइन मोड में जीपीएस लोकेशन सेट कर सकते हैं। तो आप सभी आंगनबाड़ी बहनें यहाँ से अपने पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कर लीजिएगा। चलिए यहाँ पे हम अपडेट वाले पे क्लिक कर देते हैं और जब तक ये अपडेट हो रहा है आप सभी आंगनबाड़ी बहनें इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए यहाँ पे ये पोषण ट्रैकर ऐप जो है वो इंस्टॉल हो रहा है। यहाँ पे ये इंस्टॉल हो चुका है। अब हम लोग सिंपली यहीं से इसको ओपन कर लेते हैं। तो जैसे ही हम ओपन कर रहे हैं तो देख सकते हैं कि यहाँ पे लॉगिन पेज पे हम आ चुके हैं और यहाँ पे जो आप लोगों को एक इशू दिखाई दे रहा था, क्या यह मुद्दा है, उसको यहाँ से हटा दिया गया है। अब आप लोग को इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, अब आप लोग आसानी से लॉगिन कर पाएंगे। चलिए यहाँ पे हम लॉगिन करके आगे आपको दिखाते हैं। तो हम यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर और एम पिन डाल के लॉगिन हो चुके हैं। देख सकते हैं इस प्रकार से हमारा होम पेज दिखाई दे रहा है। अब सबसे बड़ी बात कि जो ऑफलाइन मोड में जो अपडेट आई है कि आप लोग अपना जीपीएस लोकेशन सेट कर सकते हैं, चलिए उसको करके देख लेते हैं। मैं यहाँ पे फ़िलहाल के लिए नेट को ऑफ कर दे रहा हूँ। जैसे ही आप लोग ऑफ करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ऊपर में ही आपको देखने को मिल जाएगा कि working offline with limited functionality, यानी कि अगर आप लोग ऑफलाइन मोड में कुछ वर्क करते हैं तो तीन दिनों के लिए ये वैलिड रहता है। तीन दिनों के अंदर आप लोग एक बार नेट को ऑन करेंगे तो आपकी जो भी डेटा सेव रहेगी वो सर्वर पर अपलोड हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम Awc location वाले ऑप्शन को क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं कि पहले जो ऑनलाइन मोड में यहाँ पे एक पेज अलग से खुल के आता था सक्सेस का, और यहाँ पे अपडेट करने का वो पेज खुल के नहीं आ रहा है, डायरेक्टली आपका यहाँ पे ये पेज खुल के आ जा रहा है। आप लोगों को कुछ करना नहीं है। अगर आप लोग ऑफलाइन मोड में लोकेशन सेट कर रहे हैं तो आप लोगों को देख लेना है कि क्या आप लोग आंगनबाड़ी केंद्र पे हैं, तो आपको यहाँ पे हाँ वाले पे सेट कर देना है। और आपको ये जो लोकेशन है डेली आपको अपडेट करना है। ये जो लोकेशन है वो आप लोगों को चौबीस घंटे के लिए वैलिड रहता है, तो हर रोज़ आपको ये लोकेशन ऑन कर लेना होगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम हाँ वाले पे क्लिक कर देते हैं, थोड़ा देर वेट कर लेते हैं। तो देख सकते हैं अभी लोकेशन सेट नहीं हुआ, फिर से हम यहाँ पे ट्राई करेंगे। तो यहाँ पे फिर से ये फेल हो जा रहा है। यहाँ पे जो लोकेशन है वो ऑफलाइन मोड में अभी सेट नहीं हो पा रहा है। यहाँ पे हम तीसरी बार ट्राई कर रहे हैं।
तो देख सकते हैं हमने दो बार तीन बार यहाँ पे सेट करने की कोशिश की, लेकिन ये जो जीपीएस लोकेशन है वो अभी फ़िलहाल ऑफलाइन मोड में सेव नहीं हो पा रहा है। तो देखिए ये न्यू अपडेट आया है, धीरे धीरे सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं के पोषण ट्रैकर ऐप में ये जो जीपीएस लोकेशन ऑफलाइन मोड है वो काम करने लगेगा। तो अभी आप लोगों को घबराना नहीं है, धीरे धीरे सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं के पोषण ट्रैकर ऐप में ये वर्क करने लगेगा। बाकी इसमें और कुछ अपडेट नहीं है, अगर अपडेट आती है तो आप लोगों को इस चैनल के माध्यम से ज़रूर बताई जाएगी। अगर आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप लोगों को आज की ये वीडियो कैसी लगी, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और हाँ, आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या आप लोगों के भी पोषण ट्रैकर ऐप में जो ये ऑफलाइन मोड जीपीएस लोकेशन वाला ऑप्शन है वो सेट नहीं हो पा रहा है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।